Good evening everyone, क्या हाल चाल? A very very good evening to everyone, a very very good evening guys. कैसे हो यार सभी लोग? कैसे हो यार सभी लोग? A very very good evening everyone, क्या हाल चाल सभी के? हाँ जी बिल्कुल लाइव आ चुके हैं ना, लाइव आ चुके हैं। आप सभी का स्वागत है यार एनसीईआरटी डिकोडिंग सीरीज। इस पर्टिकुलर वीडियो में लोग, हम लोग डी एंड F block की एनसीईआरटी डिकोड करने वाले हैं, देखने वाले हैं कि यार कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कहां-कहां से क्वेश्चन बन सकते हैं और NEET 2021 में कौन सी लाइन से एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे ना। NEET 2021 में यहाँ से सवाल आया था और कौन सी लाइन से आपसे सवाल पूछा गया, इस चीज को भी हम लोग डेफिनेटली डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आ जाओ यार एक बार सब लोग आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ चलिए, कैसे हो यार सभी लोग? Good evening Prabhakar, Navneet, positive life, Kanishka, Nargis, Imtiaz, Akanksha, good evening. कैसे हो सब यार? Good evening Spidey. Navneet पूछ रहे हैं पी ब्लॉक हो गया क्या? बिल्कुल यार पी ब्लॉक हो गया है, है ना, प्लेलिस्ट में आप लोगों को मिल जाएगा। नमस्ते Ved, hello Sajad, hello DM, कैसे हो सभी लोग? हेलो आर्मी बीटीएस। चलिए चलिए आ जाओ आ जाओ। मुस्कान जी आई हैं, सलमा, आराध्या जी, चलो स्टार्ट करें। Good evening naked science, positive life, Snigdha, Payal, चलो आ जाओ आ जाओ। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ यार। गुड इवनिंग अनिकेत। चलिए दीपक जी भी आए हैं, कृष्णव जी भी आए हैं, मेघा भी आई हैं, निखिल भैया भी आए हैं, नमस्ते निखिल जी। <laughs> के अनु जी आई हैं, आशी, ओए होए होए, क्या बहुत सारे जने आए हैं, क्या बात। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलिए चलिए, good evening, good evening everyone, good evening. मैं बहुत ही बढ़िया, I hope यार सभी लोग बढ़िया होंगे। चलिए स्टार्ट करें, चलो स्टार्ट करते हैं। एक बार थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में, एक बार थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में। हाँ नमस्ते नमस्ते, हाँ आशी जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एहसान गुड इवनिंग। चलिए स्टार्ट करें, एक बार थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में, थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में, ठीक है। चलो चलिए स्टार्ट करते हैं यार। तो एक बार यार आप लोग एनसीईआरटी निकाल लीजिए। अब यार इस चैप्टर से मतलब मैं, मैं पहले कुछ चीजें लिखवाना चाहता हूँ, है ना, एनसीईआरटी में मैं पहले कुछ चीजें लिखवाना चाहता हूँ before diving deep into NCERT कि यार क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे कैसे हमको क्या-क्या चीज पढ़नी है, मैं कुछ चीजें यार लिखवाना चाहता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो भैया आप लोग अटेंडेंस मार दो, सेशन को लाइक करके जरूर अटेंडेंस जरूर मार दिया करो, है ना। चलिए अटेंडेंस मार दीजिए सब लोग और एनसीईआरटी में लिखना स्टार्ट करो जो जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। सबसे पहले तो बात करें यार, जो डी एंड F block है, it is a theoretical chapter, कैसा चैप्टर है? एक थ्योरेटिकल चैप्टर है, बहुत ही ज्यादा थ्योरेटिकल है, हमको बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ेंगी, इसमें हम लोगों को बहुत सारी चीजें याद हो, करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो कैसे क्या कौन कौन सी चीजें याद करनी है, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुक जाओ। हाँ, कौन सी चीज हमको कैसे क्या याद करनी है, ये सारी चीज हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो it is a theoretical chapter सबसे पहली बात। अच्छा, वेटेज की बात करें कि यार क्या कितने क्वेश्चंस आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है, कितने क्वेश्चंस आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, तो अराउंड एक क्वेश्चन यार यहां से पूछा जा सकता है। देखो हर साल क्वेश्चन आए ये भी जरूरी नहीं है, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो मोस्टली एक क्वेश्चन आता है, दो भी आ सकते हैं किसी साल, लेकिन मेजॉरिटी टाइम्स आपका एक क्वेश्चन देखा गया है यहां से, ठीक है। तो ये हमने इस चैप्टर की एक ब्रीफ बात करी, ठीक है। इसमें हम लोगों को डी ब्लॉक भी पढ़ना है और F block भी पढ़ना है। तो यार ये तो हमने NEET पर्सपेक्टिव से बात कर लिया, ठीक है। अब देखो जो भी चैप्टर थ्योरेटिकल होता है, सुनना यार मेरी बात है ना, जो भी चैप्टर थ्योरेटिकल होता है ना, तो उसमें आप लोगों के शॉर्ट Notes बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उसमें आप लोगों के लिए शॉर्ट Notes काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो अब सरप्राइज ये है आप लोगों के लिए कि इस चैप्टर के शॉर्ट Notes मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। इस चैप्टर के शॉर्ट Notes मतलब मेरे जो हैंड रिटन Notes रहेंगे, हैंड रिटन मैं आप लोगों के लिए शॉर्ट Notes बनाऊंगा, मेरे पास अभी बने हुए नहीं है, मैं आप लोगों के लिए Notes बनाऊंगा, तो ये मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। ये कौन प्रोवाइड करेंगे आपके? नितेश भैया आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। अच्छा, मेरी अब जान मत खाना, है ना, मैं थोड़ा समय ले सकता हूँ, तीन चार दिन मुझे लगेंगे, जैसे ही यार एक स्लॉट फ्री रहेगा तो वो मैं आपको मतलब, मतलब जब मेरे को लगेगा कि हाँ यार आज थोड़ा सा काम कम है, तो इस थोड़ा सा मैं टाइम निकाल के आप लोगों के लिए हैंड रिटन Notes बनाऊंगा, मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। ठीक है, तो उसकी आप लोग लोड नहीं लो, पर जान नहीं खाइएगा, है ना। कमेंट सेक्शन में हर वीडियो के नीचे पूछ रहे हो कि कब आएंगे शॉर्ट Notes, कब आएंगे शॉर्ट Notes, तीन से चार दिन लगेंगे, पहले ही बोल देते हैं, ठीक है, है ना। तो थोड़ा सा वेट करना, मैं आपको इसके शॉर्ट Notes प्रोवाइड कर दूंगा। सारी चीज उसमें तीन से चार पेजेस, जो भी दो तीन चार पेज उसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीजें रहेंगी वो मैं आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं डी एंड F block के बारे में। अब सुनो एक बार बात सुनो, अब जो जो मैं लिख रहा हूं वो यार प्लीज लिखते जाइएगा साथ साथ, है ना। अब चैप्टर स्टार्ट करने हैं, ठीक है। अब चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। चलिए अब चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। अब हम लोग बात करें, सबसे पहले बात करें डी ब्लॉक की, ठीक है। अब बात करें डी ब्लॉक की, तो लिखते जाना यार। डी ब्लॉक की बात करें तो कौन कौन से, मतलब कौन कौन से ग्रुप्स होते हैं डी ब्लॉक में? Group three to group twelve, group three to group twelve आपके डी ब्लॉक में लाई करते हैं, सही बात है, ठीक है, ये चीज ठीक है। अब एक इसमें, एक इसमें डेफिनेशन आती है ट्रांजिशन एलिमेंट्स, एक डेफिनेशन आती है ट्रांजिशन एलिमेंट। सुनना यहां पे, ट्रांजिशन एलिमेंट की प्रॉपर डेफिनेशन क्या है? अगर मैं ट्रांजिशन एलिमेंट की प्रॉपर डेफिनेशन आप लोगों को लिखवाऊं तो एलिमेंट्स, ऐसे एलिमेंट, सुनो ट्रांजिशन एलिमेंट की क्या डेफिनेशन है? Element which have लिखो यहाँ पे, which have incompletely, incompletely filled d orbital, which have incompletely filled d orbital in their, in their ground state, in their ground state और most common oxidation state। ठीक है, एक बार ये डेफिनेशन लिखिए ट्रांजिशन एलिमेंट की, ट्रांजिशन एलिमेंट की ये डेफिनेशन लिखिए। ठीक है, मतलब क्या है कि ऐसे एलिमेंट जिनके पास इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है, कौन से इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है, किसमें, इन देयर ग्राउंड स्टेट और मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट, उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। ये इसकी क्या है, प्रॉपर डेफिनेशन है, ये इसकी प्रॉपर डेफिनेशन है। ठीक है, ये चीज समझ में आई हमें, है ना। अब देखो, जैसे मैं आपको और चीज इसमें समझाऊं, ट्रांजिशन एलिमेंट में ही मैं और समझाऊं, जैसे आपका मैंगनीज है, तो मैंगनीज का मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो it is argon, argon three D five four S two. तो क्या इसके पास इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है? बिल्कुल। थ्री डी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स जा सकते हैं, मैक्सिमम कितने जा सकते हैं, दस जा सकते हैं। इसमें कितने गए हैं, पांच गए हैं, तो इनकम्प्लीटली फिल्ड है, इनकम्प्लीटली फिल्ड है, तो manganese is a, manganese is a transition element. ये क्या रहेगा, ट्रांजिशन एलिमेंट कहलाएगा, बिल्कुल कहलाएगा। लेकिन उधर ही अगर यार मैं बात करूं, उधर ही अगर मैं बात करूं सपोज करो जिंक की, तो जिंक की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है आपकी, argon, argon three D ten four S two. तो इसके पास तो इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल नहीं है, इसका डी ऑर्बिटल पूरा का पूरा भरा हुआ है ग्राउंड स्टेट में। और कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट जिंक की कौन सी होती है, जिंक प्लस टू। इसकी भी अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो एर्गन थ्री डी टेन आएगी। तो दोनों में ही हमको ना ही ग्राउंड स्टेट में मिल रहा है, ना ही हमें मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में मिल रहा है इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल। तो इसलिए ही आपका जो जिंक है वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। ठीक है, वो ट्रांजिशन, अरे करवाएंगे एनसीईआरटी में भी करवाएंगे। एक बच्चा, एक बच्ची पूछ रही है कि भैया एनसीईआरटी नहीं करवाओगे क्या? एनसीईआरटी भी करवाएंगे, लेकिन पहले उसके पहले हथियार दे रहे हैं। क्या होता है ना, कुछ ऐसे चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ हथियार होने चाहिए आपके पास, तो वो आपको एक नॉलेज दी जा रही है, पहले वो आपको एक नॉलेज दी जा रही है, तो नॉलेज आप लोग लीजिए और लिखते जाइए। तो इसलिए ही देखो, जैसे जिंक है तो उसका ग्राउंड स्टेट में भी इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल नहीं मिले, मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में भी नहीं मिले। देखो ना, डी टेन है, डी टेन है, तो इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल नहीं है, तो इसीलिए ही आपका जिंक ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। इनफैक्ट ग्रुप ट्वेल्व के जो एलिमेंट्स है, कौन कौन, जिंक, कैडमियम और मरकरी, वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होते हैं। कौन कौन, लिखो यहां पे, जिंक, कैडमियम और मरकरी, ये तीन आपके ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, they are not transition They are not transition element. ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, ठीक है। इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है आपका, इन्हें कहा जाता है सूडो ट्रांजिशन एलिमेंट। इन्हें क्या कहा जाता है? सूडो ट्रांजिशन एलिमेंट कहा जाता है, ठीक है। ये चीज लिख लीजिए एक बार, ये चीज लिख लीजिए, ये चीज लिख लो। कौन कौन? जिंक, कैडमियम, मरकरी, ये सब किसके होते हैं आपके? ग्रुप 12 के होते हैं, ग्रुप 12 के होते हैं, ठीक है। डी ब्लॉक कहां से कहां लाया करता है? ग्रुप 3 टू ग्रुप 12 तक आपका डी ब्लॉक होता है। तो ये एक जनरल इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत डी ब्लॉक की। ऐसे ही हमें यार थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन F block की भी होनी चाहिए। अच्छा, और क्या इंफॉर्मेशन है डी ब्लॉक की, ये भी देख लो, है ना। थोड़े हथियार लेके चलो, फिर हम लोग एनसीईआरटी में जाएंगे, फिर हम लोग एनसीईआरटी में जाएंगे। आपका जो डी ब्लॉक होता है उसमें बेसिकली सीरीज रहती हैं। जैसे आपकी सबसे पहली सीरीज आती है थ्री डी सीरीज, फिर कौन सी आती है? फोर डी सीरीज। मतलब यार अगर इलेक्ट्रॉन थ्री डी में गया तो थ्री डी सीरीज होएगी, अगर इलेक्ट्रॉन फोर डी में गया तो फोर डी सीरीज रहेगी, ऐसे ही इलेक्ट्रॉन फाइव डी में गया तो फाइव डी सीरीज रहेगी। अब आप लोगों से यह सवाल है चैट सेक्शन में कि three D series, three D series कौन से पीरियड में प्रेजेंट होती है, ये बताइए, ये बताइए। थ्री डी सीरीज कौन से पीरियड में प्रेजेंट होती है? तो ये जो थ्री डी सीरीज है ये आपकी फोर्थ पीरियड में प्रेजेंट होती है। जो फोर डी सीरीज है ये आपकी फिफ्थ पीरियड में प्रेजेंट होती है, और फाइव डी सीरीज आपकी सिक्स्थ पीरियड में प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये सब हम आपको जनरल इंफॉर्मेशन दे रहे हैं about D and F block. D and F block के बारे में ये आपको जनरल ज्ञान देना दिया जा रहा है, ज्ञान दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये ज्ञान लेते जाओ। थ्री डी सीरीज कहां? फोर्थ पीरियड में, four D series fifth, fifth period में, five D series sixth period में, ठीक है। ये चीज हम समझे। अच्छा, जैसे अब आपके F ब्लॉक रहता है तो यहां पे हम थोड़ा बहुत F ब्लॉक के बारे में लिखते हैं, है ना। यहां पे हम थोड़ी सी ज्ञान F ब्लॉक के बारे में लेते हैं, फिर हम लोग हमारी एनसीईआरटी के अंदर डीप डाइव इन करेंगे F ब्लॉक के अंदर, ठीक है। F ब्लॉक में आपकी दो सीरीज होती है, कौन कौन सी होती है? एक होते हैं आपके लैंथेनॉइड्स, कौन होते हैं? एक लैंथेनॉइड्स, और एक आपके क्या होते हैं, एक आपके क्या होते हैं? एक्टिनॉइड्स। लिखते चलो, लिखोगे तो याद भी हो जाएगा। ऐसा करते हैं हम अपने आप को थोड़ा छोटा कर लेते हैं, क्या बोलते हो, है ना। थोड़ी सी हमें स्पेस मिल जाएगी, फिर बड़ा कर लूंगा। थोड़ा छोटा कर लिया है ना, बिल्कुल इतना ठीक है। और छोटा हो जाऊंगा, <laughs> गायब ही हो जाओ भैया। चलो देखो, दो सीरीज हैं आपकी F ब्लॉक में, कौन कौन है? Lanthanoids and actinoids. Lanthanoids को क्या बोला जाता है? लैंथेनॉइड्स को आपको फोर एफ सीरीज भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पे लास्ट इलेक्ट्रॉन फोर एफ में जाता है। ऐसे एक्टिनॉइड्स को आपका फाइव एफ सीरीज भी बोला जाता है, क्योंकि लास्ट इलेक्ट्रॉन फाइव एफ में जाता है।
फाइव एफ में जाता है। ठीक है, ये चीज समझे। अब लैंथेनॉइड्स कहां से कहां तक लाई करते हैं? तो लैंथेनॉइड आपके लाई करते हैं Z equals to 58 to 71। Z equals to 58 to 71 आपके लैंथेनॉइड्स होते हैं। और ऐसे एक्टिनॉइड्स कहां से कहां तक लाई करते हैं? 90 टू 103, ये लाई करते हैं आपके एक्टिनॉइड्स, ये लाई करते हैं एक्टिनॉइड्स। ठीक है, आई बात समझ में? ऐसे ही आपके दो एलिमेंट्स होते हैं, कौन कौन? जैसे लैंथेनॉइड्स का नाम किस पे रखा गया? लैंथेनॉइड्स का नाम किस पे रखा गया? लैंथेनॉइड्स का नाम रखा गया, एक जो आपका एलिमेंट है उसका नाम है लैंथेनम, उस पे नाम रखा गया। और ऐसे एक्टिनॉइड्स का नाम किस पे रखा गया? एक्टिनियम पे, एक्टी, एक्टिनियम पे। एक सेकंड है, इसको ढंग से लिखो, है ना, मतलब मैं ढंग से लिखूं इसे, ठीक है। किस पे रखा गया? एक्टिनियम पे। अब जैसे लैंथेनम है, इसका जेड कितना होता है आपका? जेड कितना होता है? 57, मतलब लैंथेनॉइड से एक कम, लैंथेनॉइड्स 58 से स्टार्ट हो रहे हैं, लैंथेनम का 57 है। एक्टिनॉइड्स 90 से स्टार्ट हो रहे हैं, एक्टिनॉइड्स का 89 है, एक्टिनियम का, सॉरी एक्टिनियम का 89 है। अच्छा, और क्या पूछा जाता है? और आपसे ये पूछा जाता है कि यार ये जो लैंथेनॉइड्स है ये प्रेजेंट कहां पे हैं? एक और सवाल क्या बनता है कि ये लैंथेनॉइड्स कहां प्रेजेंट है? तो लैंथेनॉइड प्रेजेंट होते हैं आपके ग्रुप 3 में एंड पीरियड 6। एक्टिनॉइड्स कहां प्रेजेंट हैं? Group 3 and period 7। P seven is period 7, G three is group, group 3। अब लैंथेनॉइड्स किस पे रखे गए हैं? लैंथेनम पे। एक्टिनॉइड्स किस पे रखे गए हैं? एक्टिनियम पे, है ना। लेकिन ये एक सवाल पूछा जाता है कि जो आपका लैंथेनम है ये कहां लाई करता है? ये भी लाई करता है ग्रुप 3 पीरियड 6 में। एक्टिनियम कहां लाई करता है? ग्रुप 3 पीरियड 7 में। लेकिन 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 आपके लैंथेनम और लैंथेनॉइड्स दोनों के दोनों, लैंथेनम और लैंथेनॉइड्स दोनों के दोनों आर डी ब्लॉक एलिमेंट्स। कौन से एलिमेंट होते हैं? डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। लैंथेनॉइड, सुनना ध्यान से, है ना, सुनना। जो लैंथेनॉइड सीरीज होती है that is F block series, है ना, एफ ब्लॉक में प्रेजेंट है, लेकिन लैंथेनम डी ब्लॉक का एलिमेंट है। एक्टिनॉइड्स एफ ब्लॉक में प्रेजेंट है, लेकिन एक्टिनियम एक डी ब्लॉक का एलिमेंट है। ये यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, है ना। अगर कोई बोले, सुनो सुनो सुनो, आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं, आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं, चैट सेक्शन में आंसर दीजिएगा कि लैंथेनम का ग्रुप नंबर बताओ, पीरियड नंबर बताओ और ब्लॉक बताओ। तो आप क्या बोलोगे? आप क्या बोलोगे कि भैया ग्रुप है थर्ड, पीरियड है 6 और ब्लॉक है डी।
और उधर ही अगर मैं पूछूं कि लैंथेनॉइड्स का ग्रुप, पीरियड और ब्लॉक बताइए, तो लैंथेनॉइड्स का ग्रुप है थ्री, पीरियड है सिक्स, लेकिन ब्लॉक क्या है? एफ है। And same applies for actinium also, same applies for actinium also, actinium and actinoids. आई है बात समझ में, ये चीज क्लियर हुई है। तो ये क्या मैंने आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन दी है अभी, है ना। अभी हमने एज सच हम एनसीईआरटी में एकदम कूदे नहीं है, एनसीईआरटी में कूदेंगे ना डायरेक्ट तो भैया बैंड बज जाएगी। उससे पहले हमारे पास कुछ हथियार होने चाहिए, तो उससे पहले आप लोगों को ये सब हथियार दिए जा रहे हैं, ठीक है। ये सारे क्या हैं? हथियार हैं। एक जनरल इंफॉर्मेशन ले ली, अब आप लोगों को एनसीईआरटी के एनसीईआरटी में लेके चलेंगे कि देखो यार ये एनसीईआरटी से ये इंपॉर्टेंट है, इसकी ये रीजनिंग है, वगैरह वगैरह सारी चीजें देखते हुए चलेंगे, ठीक है। थम्स अप दे दो, चीजें समझ में आ गई हैं तो। और अब हम थोड़ा सा अपने आप को बड़ा भी कर लें, है ना। हाँ इतना ठीक है, चलो इतना ठीक है, है ना। चलिए ठीक है, I hope यार अब चीज यहाँ पे, यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। अब आ जाओ आप लोग F block में, या sorry D and F block में थोड़ा एनसीईआरटी के अंदर घुसते हैं, एनसीईआरटी के अंदर घुसते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी उठा लो यार, एनसीईआरटी उठा लीजिए। अब जो जो चीज आपको बताई जा रही है वो मार्क करते जाना। इस चैप्टर को, ये चैप्टर यार बच्चों को थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, है ना, ये चैप्टर बच्चों को थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है क्योंकि बहुत ज्यादा रटने का है, बहुत ज्यादा रटने का चैप्टर है, है ना। तो वो जो रटने वाला काम है, आप लोग अभी क्या करना, समझते चलना चीजें, है ना। जो रटने वाला काम है, रटने वाला काम हम करेंगे यहां से। जो आपको हैंड रिटन Notes दूंगा ना मैं, दो से तीन दिन में आपको, तीन से चार दिन में आपको हैंड रिटन Notes दूंगा, तो यहां से आप क्या करना, ये रटने वाला काम करना। जो रटना है आपको वो यहां से करिएगा। अभी आप केवल समझते हुए चलो और एनसीईआरटी में मार्क करते हुए चलो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो डी ब्लॉक, डी ब्लॉक में कहां से कहां, ग्रुप थ्री टू ग्रुप ट्वेल्व, अभी अभी मैंने बताया, ठीक है। और डी ब्लॉक क्यों बोलते हैं हम लोग इसे, क्योंकि जो डी ऑर्बिटल्स है उसे एक एक करके फिल किया जाता है, मतलब लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां जाता है, डी में जाता है। लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां जाता है, डी में जाता है, ठीक है। ऐसे ही आपका देखो फोर एफ बी है, फाइव एफ बी है, लैंथेनॉइड्स को फोर एफ सीरीज बोलते हैं, एक्टिनॉइड्स को फाइव एफ सीरीज बोलते हैं। कुछ आपके ट्रांजिशन मेटल्स हैं और जो F block वाले होते हैं उनको हम इनर ट्रांजिशन बोलते हैं। यहां सुनो, यहां सुनो, देखो ये स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, देखो देखो क्या बोल रहा है, the names transition element and inner transition element are often used to refer to the elements of D and F block. मतलब ट्रांजिशन एलिमेंट्स किसको बोलते हैं हम लोग, डी ब्लॉक एलिमेंट्स को। उसमें से भी कुछ एक्सेप्शन है, जिंक कैडमियम मरकरी वाला, वो समझा दिया मैंने आपको। और इनर ट्रांजिशन एलिमेंट किसको कहा जाता है आपका, F block को। तो देखो ये कलर से आपको पता चलेगा, येलो येलो वाले साथ में है ट्रांजिशन मेटल और डी ब्लॉक, और इनर ट्रांजिशन और F block ग्रीन ग्रीन वाले भी साथ में हैं।
टेलीग्राम चैनल पे। अच्छा Notes कहाँ मिलेंगी? हाँ ये भी यार एक वैलिड क्वेश्चन है कि भैया ये हैंड रिटन Notes कहाँ मिलेंगे, है ना। ये बिल्कुल यार वैलिड क्वेश्चन पूछा है, बहुत सही, है ना, शाबाश। ये आपको मिलेंगे, हमारा टेलीग्राम चैनल है मार्क्सअप लर्निंग ऐप, इस नाम से आपका टेलीग्राम चैनल है, इसको फॉलो कर लो, इसको फॉलो कर लेना, यहाँ पे Notes मिलेंगे आपको, यहाँ पे Notes मिलेंगे, ठीक है। सारी क्लास की अपडेट्स भी यहाँ पे आ जाती हैं, यहीं पे ही आपको hand written Notes PDF format में प्रोवाइड करा दूँगा, ठीक है। चलो आ जाओ, ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। अब देखो आपकी अलग अलग सीरीज हैं, तीन मेन सीरीज हैं, तीन मेन सीरीज हैं, कौन कौन सी, कौन कौन सी, देखो हमने मार्क करी थ्री डी सीरीज, ठीक है, four D series and five D series, ये तीन मेन है। कौन कौन सी, थ्री डी, फोर डी और फाइव डी, ठीक है, थ्री डी, फोर डी और फाइव डी। और जो आपकी सिक्स डी है, देखो ये रही सिक्स डी, है ना, वो क्या है, इनकम्प्लीट है। सिक्स डी क्या है आपकी, इनकम्प्लीट है, ठीक है। और एक आपके जो F block में होते हैं दो सीरीज होती है, कौन कौन सी, लैंथेनॉइड्स होती हैं एंड एक्टिनॉइड्स होते हैं आपके F block में, है ना, ये हमने अभी अभी बात करी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बात कर रहा है, अब यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, ट्रांजिशन। जो इस पैराग्राफ में किसकी बात कर रहा है, ट्रांजिशन एलिमेंट की। ट्रांजिशन एलिमेंट हम ऑलरेडी समझ के आ चुके हैं, तो इसलिए ही आपको पहले समझा रहे थे, क्योंकि डायरेक्ट एनसीईआरटी में कूद जाते तो नहीं समझ में आता। तो देखो यहाँ पे ट्रांजिशन एलिमेंट की डेफिनेशन दे रखी है, transition element is defined as the one which has incompletely filled d orbital in their ground state और in their और any of its oxidation state. ये ट्रांजिशन एलिमेंट की क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई। और जो जिंक कैडमियम मरकरी है, देखो यहाँ पे लिख रखा है, मार्क करो, ये जिंक भैया, ये कैडमियम भैया और ये मरकरी भैया, इनके क्या है आपके फुली फिल्ड हैं डी ऑर्बिटल्स, तो they are not considered as, they are not considered as, not regarded as transition element. इसलिए इनको क्या बोला जाता है, चैट सेक्शन में बताइए, इसलिए इनको क्या बोला जाता है, सूडो ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोला जाता है, ठीक है। आपके देखना NEET 2021 में यहां से सवाल आया है, है ना, डी ब्लॉक से आया है, और कौन से लाइन से उठाया गया है एनसीईआरटी से, वो भी अभी दिखाऊँगा आपको, है ना, देखिएगा, है ना, बने रहोगे तो सारी चीजें एकदम आपको क्रिस्टल क्लियर भी होंगी और पता भी चलेगा कि यार कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। अब आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, ठीक है। अब देखो यार यही सारी बातें कर रहा है कि हाँ यार ये हम पढ़ने वाले हैं, वो हम पढ़ने वाले हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे, ये सारी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे ट्रांजिशन एलिमेंट स्टार्ट कर रहा हूँ, डी ब्लॉक स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ट्रांजिशन एलिमेंट स्टार्ट करेंगे डी ब्लॉक, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं।
अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि इनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों बोलते हैं? ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि देखो बोल रहा है the very name transition given to the D block element is only because of their position between S and P block. देखो पीरियोडिक टेबल इमेजिन करने की कोशिश करो, लेफ्ट साइड पे कौन है? एस ब्लॉक, ठीक है, राइट साइड पे कौन है? पी ब्लॉक, तो बीच में कौन है आपका? डी ब्लॉक। तो एक तरीके से ट्रांजिशन हो रहा है from S block to P block, है ना। एस टू अगर पी जाना है तो आपको बीच में डी से जाना पड़ेगा, तो इसलिए ही डी को क्या बोला गया आपका? ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोला गया, ठीक है। ये चीज समझ में आई है हमको, है ना, ये चीज समझ में आई है। तीन मेजर सीरीज है, कौन कौन सी? थ्री डी, फोर डी और फाइव डी, तीन मेजर सीरीज हैं। और जो छठी सीरीज है जिसे हम सिक्स डी सीरीज बोलेंगे, वो क्या है? अभी भी इनकम्प्लीट है, क्योंकि क्या हो रहा है, जैसे आपके आ, और जो एलिमेंट्स है वो डिस्कवर करते जा रहे हैं, जैसे जैसे वो डिस्कवर होते जा रहे हैं वैसे वैसे आपकी वो कंप्लीट होती जाएगी, लेकिन आज की तारीख में वो इनकम्प्लीट है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाओ, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये रही, N minus one D one two ten, N S one two two, ठीक है, ये रहा। एन माइनस वन का मतलब क्या है? जैसे देखो वैलेंस, सुनो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे टर्मिनोलॉजी क्या यूज होएगी, जैसे देखो ये पे N S one two two है और N minus one D one two ten है, तो जो एनथ शेल होता है वो कौन सा शेल होता है? वैलेंस शेल होता है। कौन सा शेल होता है? वैलेंस शेल होता है। और आपका जो एन माइनस वनथ शेल होता है वो कौन सा शेल होता है? पेनल्टीमेट शेल, मतलब वैलेंस के एक अंदर वाला, वैलेंस के एक अंदर वाला। तो यही बोल रहा है कि जो आपका एन माइनस वन डी है वो स्टैंड करता है इनर डी ऑर्बिटल्स के लिए, ठीक है। और जो आपका आउटर मोस्ट एन एस है उसमें तो एक या दो इलेक्ट्रॉन आ ही सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें अगेन आपका डिफरेंस मतलब एक्सेप्शन आने वाले हैं, इसमें एक्सेप्शन आने वाले हैं। अब एक्सेप्शन क्यों आते हैं, है ना, ये बताइए एक्सेप्शन क्यों आते हैं। अब बोलोगे भैया ये तो केमिस्ट्री है, एक्सेप्शन तो आएगा ही आएगा इसमें, है ना। हाँ, तो पर एक्सेप्शन के भी तो कुछ रीजन होते हैं, हैं तो किसी रीजंस की वजह से आते हैं एक्सेप्शन। अब देखो ये क्या बोल रहा है, this generalisation has a several exception. क्यों है वो एक्सेप्शन? बिकॉज ऑफ, रीजन दे रहा है अब यहां पे, because of a very little energy difference between N minus one D and N S orbital. तो मतलब जो आपके दो ऑर्बिटल्स हैं, कौन कौन, एन माइनस वन डी है ना, या फिर इसको ऐसे लिखो है ना, इसको ऐसे लिखो, जो आपके दो ऑर्बिटल हैं कौन कौन से, एन माइनस वन डी और एन एस, इन दोनों के बीच का एनर्जी डिफरेंस बहुत कम है। एनर्जी डिफरेंस बहुत कम है तो इलेक्ट्रॉन इधर उधर कूदते रहते हैं। डिफरेंस बहुत कम है ना, गैप बहुत कम है, गैप, गैप बहुत कम है इन दोनों ऑर्बिटल्स में। तो अगर गैप बहुत कम है तो इलेक्ट्रॉन्स इनके मतलब इधर उधर कूदते रहेंगे, इधर उधर कूदते रहेंगे, तो आपका वो क्या हो जाएगा, इसलिए ही आपका एक्सेप्शनल बिहेवियर आता है। ठीक है, जैसे देखो यहाँ पे बोल रहा है, अब जैसे अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर आप लोगों ने ढंग से पढ़ा होगा तो वहाँ पे हम लोग, एटॉमिक नंबर 30 तक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, एटॉमिक नंबर 30 तक देखी जाती है ना, तो वहाँ पे दो एक्सेप्शन आते हैं, कौन कौन, क्रोमियम और कॉपर एक्सेप्शन आता है। जैसे जो क्रोमियम है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, three D five four S one, है ना, और ऐसे ही कॉपर क्या क्या होता है, three D ten four S one. इसके रीजन क्या होते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर में इसके रीजन लिखे हुए हैं एनसीईआरटी में। क्या रीजन है, क्या रीजन है, हाफ फिल्ड, जैसे यहाँ सुनो, यहाँ सुनो, क्रोमियम है ना, वापस ऐसा करता हूँ छोटा हो जाता हूँ, है ना, जगह इसमें क्या चाहिए रहेगी अपन को, तो छोटे होते रहेंगे हम, ठीक है, ऐसे हो जाएँगे छोटे, ठीक है, पसंद आ रहे हैं ऐसे छोटे छोटे छोटे, ठीक है ना, है ना, तो जगह चाहिए रहेगी तो छोटे हो जाएँगे। क्रोमियम क्यों स्टेबल होता है, अब यार देखो जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे, बस बने रहना साथ में। क्रोमियम क्यों स्टेबल होता है, क्रोमियम स्टेबल होता है आपका हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स की वजह से, और कॉपर फिल्ड, कॉपर स्टेबल क्यों होता है, फुली फिल्ड स्टेबिलिटी की वजह से, ठीक है। और सीधा सीधा एनसीईआरटी में ये मेंशन्ड है कि हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड ऑर्बिटल्स ज्यादा स्टेबल होते हैं, हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड ऑर्बिटल्स ज्यादा स्टेबल होते हैं। अब ज्यादा स्टेबल क्यों होते हैं, ज्यादा स्टेबल क्यों होते हैं, ये एनसीईआरटी में मेंशन्ड है और ये हमें आना चाहिए क्योंकि ये सवाल पूछा जा सकता है। ये ज्यादा स्टेबल क्यों होते हैं, क्योंकि इनकी हाई एक्सचेंज एनर्जी होती है। क्या होती है, हाई एक्सचेंज एनर्जी होती है, इसलिए यार ये ज्यादा स्टेबल होते हैं। एक रीजन ये रहता है। दूसरा रीजन क्या रहता है, इनका सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है इलेक्ट्रॉन का। सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है इलेक्ट्रॉन का, मतलब हाफ फिल्ड है तो पाँच ही है, फुली फिल्ड है तो पूरा भर दिया आपने, मतलब या तो हर किसी में एक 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 है या फिर हर किसी में दो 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 है। तो रीजन क्या है, हाई एक्सचेंज एनर्जी या फिर आपका सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। इन दो रीजन की वजह से आपके आ, जो क्रोमियम और कॉपर है, जो हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड है, वो ज्यादा स्टेबल रहती है, ठीक है। ऑलराइट, ये चीज समझ में आ गई है, ये चीज समझ में आ गई है, है ना। अच्छा, अब ये देखो, आ, एक बच्चा पूछ रहे हैं कि क्या ये जो सीरीज है, ये जो टेबल है, देखो अब ये टेबल आने वाली है, ये फर्स्ट सीरीज। फर्स्ट सीरीज मतलब सुनो, फर्स्ट सीरीज का मतलब क्या है, यहाँ पे ये थ्री डी सीरीज बोलना चाह रहा है, है ना। सबसे पहले थ्री डी आता है तो ये फर्स्ट सीरीज है। इस सेकंड सीरीज का मतलब क्या है, फोर डी सीरीज। इस थर्ड सीरीज का मतलब क्या है, फाइव डी सीरीज। और फोर्थ सीरीज का मतलब क्या है, सिक्स डी सीरीज, जो कि क्या है, इनकम्प्लीट है अब तक। ठीक है, नहीं बिल्कुल देखो आप लोगों को ये एज सच याद नहीं करनी है, ये एज सच याद नहीं करनी है। ये वाली जो सीरीज है आपकी थ्री डी सीरीज है, ये यहाँ की सबसे खिलाड़ी सीरीज है, मतलब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। थ्री डी सीरीज से मेजरली आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल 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 कोशिश करेंगे बीजीएमआई मिशंस, बिल्कुल, है ना। चलो ठीक है, तो ये आपकी थ्री डी सीरीज सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है और सबसे क्वेश्चन यहाँ से ही पूछे जा सकते हैं। अच्छा और देखो अब क्या बोल रहा है, है ना, अब यही सारी बातें कर रहा है जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। जैसे मतलब जो आपका जिंक कैडमियम मरकरी है, कितनी बार बताएगा यह एनसीईआरटी, है ना, बावड़ा हो गया ये है। जो जिंक कैडमियम मरकरी है, they are not regarded as transition element, है ना, ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं, ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, अब यही सारी बातें कर रहा है कि यार आपके जो अलग अलग बिहेव, मतलब हम लोग बेसिकली देखो पढ़ने क्या क्या वाले हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखो यहाँ पे ये दिखा रहा है वेराइटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, जो डी ब्लॉक एलिमेंट है वो अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट आते हैं, ये हम पढ़ेंगे। फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड कंपाउंड्स पढ़ेंगे, ठीक है, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हम लोग पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे, ठीक है, कैटालिटिक बिहेवियर पढ़ेंगे, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर पढ़ेंगे, सारी चीज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, आ जाओ एक एक करके प्रॉपर्टी पढ़नी है। स्टार्ट करें प्रॉपर्टी, स्टार्ट करें, थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में, मेरे से मिलना है, हाँ बिल्कुल आ जाओ, जयपुर आ जाओ, जयपुर आ जाओ और फिर मैसेज कर देना टेलीग्राम पे, रेलवे स्टेशन आ गए हैं, बस स्टैंड आ गए हैं, लेने आ जाओ, लेने आ जाएंगे, जयपुर आ जाओ, मिलना है ना, जिसको भी मिलना है जयपुर आ जाओ, you all are welcome. Party करते हैं यहाँ पे, एक बार सिलेक्शन ले लो NEET में, धुआंधार पार्टी होएगी। ठीक है, चलो बड़ा करना भूल गए हम अपने आप को, बड़ा कर लिया। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज, है ना, फिजिकल प्रॉपर्टीज स्टार्ट करते हैं। देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज जो आपके जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स रहते हैं, जो आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट्स रहते हैं वो क्या रहते हैं, आपके मेटल्स हैं। मोस्टली क्या है वो आपके मेटल्स हैं। तो सबके सब कौन सी प्रॉपर्टी दिखाएंगे, मेटल वाली। क्या ये बताओ नौवीं और दसवीं कक्षा में क्या ये प्रॉपर्टियां पढ़ी थी कि भैया मेटल की हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, डक्टिलिटी होती है, मेलिएबल होते हैं, high thermal and electrical conductivity होती है, मेटालिक लस्चर भी होता है। तो सब के सब क्या है, मेटल है, तो उनकी ये प्रॉपर्टी होने वाली है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है ये लाइन, ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि जो आपका जिंक है कैडमियम, मरकरी और इनके ग्रुप में एक और लौंडा एंट्री मार गया है जिसका नाम है magnesium. Zinc, cadmium, mercury, magnesium नहीं, क्या बोल रहे हैं हम भी, देख रहे हो दिमाग कहाँ जा रहा है। जिंक, कैडमियम, मरकरी और मैंगनीज, है ना, जिंक, कैडमियम, मरकरी और मैंगनीज, इनके पास, इनके पास आपका स्ट्रक्चर नहीं है, एज सच सॉलिड का स्ट्रक्चर नहीं है। जैसे देखो सॉलिड स्टेट जब आप पढ़ते हो, सॉलिड स्टेट जब आप पढ़ते हो तो उसमें आप एफसीसी पढ़ते हो, बीसीसी पढ़ते हो, एचसीपी पढ़ते हो, है ना। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, जिंक, कैडमियम और, अ, मरकरी और कौन, मैंगनीज भाई, उनके स्ट्रक्चर नहीं है, सॉलिड फॉर्म वो, अ, क्यूबिक या फिर जो आपके लैटिसेस रहते हैं, है ना, वो नहीं है। जैसे देखो यहाँ पे जिंक के आगे क्रॉस लगा हुआ है, कैडमियम के आगे क्रॉस लगा हुआ है, मरकरी के आगे क्रॉस लगा हुआ है, ऐसे ही मैंगनीज के आगे क्रॉस लगा हुआ है, ठीक है, ये चीज ठीक है। चलो चलो, है ना, तो इस चीज को मार्क कर लो, है ना। एक और मैंगनीज भी इनके ग्रुप में आ गया, जिंक, कैडमियम, मरकरी और मैंगनीज, ठीक है। इसका कोई मेटालिक स्ट्रक्चर नहीं है, है ना, they have no metallic structure. कौन कौन, यहाँ पे लिख लो जाओ तो, जिंक, जिंक, कैडमियम, मरकरी और मैंगनीज, इनका कोई मेटालिक स्ट्रक्चर नहीं है, नो मेटालिक स्ट्रक्चर, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, ठीक है, ये सब तो ठीक है। चलो जैसे आपका जो ट्रांजिशन एलिमेंट रहते हैं आर वेरी मच हार्ड और लो वोलेटिलिटी, और ये हमेशा किस में चलेंगे, एक्सेप्शन में चलेंगे। कौन है, जिंक, कैडमियम, मरकरी, ये वॉलेटाइल रहते हैं, है ना, ये वॉलेटाइल रहते हैं, लिख लो यहाँ पे, ये वॉलेटाइल रहते हैं, ये भैया एक्सेप्शन में ही चलने वाले हैं, ये आपको बहुत परेशान करेंगे इस पूरे चैप्टर में, ठीक है, ये पूरे बहुत परेशान करेंगे। चलो अब देखो, सुनो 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 सुनो, आपके यार ये जो डी ब्लॉक के, अ, एलिमेंट्स हैं, ये क्या है, जनरली मेटल्स हैं, ये जनरली क्या है, मेटल हैं। तो जो आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट्स रहेंगे इनमें कौन सी बॉन्डिंग होएगी, कोई मेरे को चैट सेक्शन में बताएगा? ये सब क्या है, मेटल्स हैं, तो इनमें बॉन्डिंग कौन सी होगी? इनमें बॉन्डिंग भी यार ऑब्वियसली कौन सी होगी, मेटालिक बॉन्डिंग रहेगी। कौन सी बॉन्डिंग रहेगी, मेटालिक बॉन्डिंग रहेगी, हाँ या ना? कौन सी बॉन्डिंग रहेगी, मेटालिक बॉन्डिंग रहेगी। अब मेटालिक बॉन्डिंग किस पे डिपेंड करती है, है ना? मेटालिक बॉन्डिंग डिपेंड करती है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पे, मतलब मोर द नंबर, ये लिख लो, more the number of unpaired electron, more is, more is metallic bonding. उतनी ज्यादा क्या रहेगी, मेटालिक बॉन्डिंग रहेगी, और उतने ही ज्यादा आपका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और ये सारी चीजें रहेंगी, ये सारी चीजें रहेंगी, ठीक है। तो किस पे चीजें डिपेंड कर रही हैं आपकी, डिपेंड कर रही हैं नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पे, डिपेंड कर रही हैं नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पे, ठीक है।
अब देखो इस पैराग्राफ में क्या दे रखा है, उस चीज को समझते हैं हम, उसको समझते हैं। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, है ना, येलो से मार्क करते हुए चलेंगे। देखो क्या बोल रहा है आपका, ये आपको एक ग्राफ दिखा रखा है, ये आपको ग्राफ दिखा रखा है मेल्टिंग पॉइंट और एटॉमिक नंबर का। देखो क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, the high melting point of these metals are attributed to the involvement of greater number of electrons from n minus one d in addition to ns electron. मतलब यार आपके जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स रहते हैं उसमें ns वाले भी पार्टिसिपेट करते हैं बॉन्डिंग में और n minus one D वाले भी करते हैं। तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे उतने ही ज्यादा आपका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट रहेगा, उतना ही ज्यादा आपका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट रहेगा। ठीक है, तो देखो क्या बोल रहा है, इन एनी रो, कोई सी भी रो में आप थ्री डी ले लो, फोर डी ले लो, फाइव डी ले लो, the melting point of these metals rise to a maximum of D five. इसका कोई रीजन बताएगा चैट सेक्शन में, है ना। इसका अगर मैं हिंदी में एकदम आपको ट्रांसलेट करके बताऊं तो ये बोल रहा है कोई सी भी अगर सीरीज उठा लोगे ना तो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट डी फाइव तक इंक्रीज करते हैं, डी फाइव तक इंक्रीज करते हैं और उसके बाद डिक्रीज करते हैं। क्यों? क्योंकि डी फाइव तक आपके क्या अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाते हैं। डी वन आया एक अनपेयर्ड, डी टू आया दो अनपेयर्ड, डी थ्री आया तीन अनपेयर्ड, डी फोर आया चार अनपेयर्ड, डी फाइव आया पांच अनपेयर्ड, डी सिक्स आया चार अनपेयर्ड। अब फाइव के बाद आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कम होते जाते हैं। हाँ, तो आपका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट डी फाइव तक इंक्रीज करता है, फिर आपका डिप मारना स्टार्ट करता है। लेकिन chemistry is all about exceptions. क्या आते रहते हैं बीच में? एक्सेप्शन। बोल रहा है except for anomalous values of manganese and technetium, इनका आपका गड़बड़ है। जैसे देखो ये, जैसे देखो ये एकदम से नीचे आ गया, ये एकदम से नीचे आ गया, है ना। तो यहां पे आपका एक्सेप्शनल बिहेवियर है, यहां पे आपका एक्सेप्शनल बिहेवियर है। ठीक है, अच्छा देखो यही बोल रहा है, यहां देखो क्या बोल रहा है, the maxima at about the middle of each series, middle of each series में हमको मैक्सिमा मिलेगा, that indicate that one unpaired electron per d orbital is particularly favourable. ठीक है, मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रहते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रहते हैं। और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे देखो ये चीज भी आपको लिखवा दूं, देखो greater the number of unpaired electrons या फिर valence electron, stronger is the resultant bonding, है ना। ये तो मैंने लिखवा ही दिया है, देखो ये तो मैंने यहाँ पे बता ही दिया है, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे उतनी ही ज्यादा आपकी मेटालिक बॉन्डिंग रहेगी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो चलो, है ना, ये चीज समझ में आ गई हमें, है ना, ये चीज समझ में आ गई। चलो और देखो क्या बोल रहा है, ठीक है, बाकी सब यहाँ कोई ऐसा कोई लोड लेने वाली बात नहीं है। अब यहाँ आ जाओ, variation in atomic and ionic sizes of transition metals. ठीक है, वेरिएशन क्या है एटॉमिक साइज और आपके आयनिक साइजेस में, है ना, जबरदस्त वेरिएशन है, इतना भयंकर वेरिएशन कि भैया बैंड बज जाएगी।
यहां पे एक टर्म है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, सुनो यहां पे, सुनो यहां पे, सुनो। एक होता है आपका स्क्रीनिंग इफेक्ट। ऐसा करते हैं वापस थोड़ा छोटे हो जाते हैं ना, ठीक है। यहां देखो, यहां देखो, एक होता है आपका स्क्रीनिंग इफेक्ट। क्या होता है? Screening effect. स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है? स्क्रीनिंग इफेक्ट को हम शील्डिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। इसको हम लोग कई बार शील्डिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। तो क्या करते हैं, आपके जो इलेक्ट्रॉन्स है वो एक तरीके से शील्ड या फिर दीवार बना लेते हैं, शील्ड या फिर दीवार बना लेते हैं पॉजिटिव चार्ज के अगेंस्ट। तो जो आपका एस ऑर्बिटल होता है वो सबसे बेहतर तरीके से दीवार बनाता है या फिर शील्ड बनाता है। Then P, then D and then F. तो डी और एफ का पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट होता है, डी और एफ का पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट होता है। तो यहां पे देखो लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन इसने कैसे समझा रखा है। ये बात मुझे बताओ कि अगर मैं डाउन द ग्रुप जाऊंगा, सुनना यहां पे है ना, अगर मैं डाउन द ग्रुप जाऊंगा तो एटॉमिक साइज इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है या क्या रहता है, ये बताइए मेरे को। हम्म, डाउन द ग्रुप जाता हूं तो एटॉमिक साइज इंक्रीज डिक्रीज क्या रहता है? जनरली क्या करती है? इंक्रीज करती है। जनरली क्या करती है? इंक्रीज करती है। तो अगर मैं आपका एटॉमिक साइज का ऑर्डर लूं, सुनना यहां पे, एटॉमिक साइज का अगर मैं ऑर्डर लूं तो तीन सीरीज है हमारे पास। कौन सा कौन सी? Three D series, four D series और फाइव डी सीरीज। तो थ्री डी सीरीज सबसे छोटी होनी चाहिए थी, है ना, फिर आपकी फोर डी होनी चाहिए थी, फिर आपकी फाइव डी होनी चाहिए थी। कायदे से ये होना चाहिए था ट्रेंड, लेकिन ये ट्रेंड नहीं रहता है। थ्री डी आपकी सबसे छोटी रहती है, लेकिन फोर डी और five D are almost same. Four D and five D are almost same. तो इसका रीजन क्या होता है? कायदे से तो क्या करना चाहिए था, बढ़ना चाहिए था। तो इसका रीजन क्या होता है? Lanthanoid contraction. अब लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन किस बला का नाम है, ये चीज हमें पता होनी चाहिए। तो देखो अभी हम मार्क करेंगे, एनसीईआरटी में मार्क करेंगे। देखो यहां देखो क्या बोल रहा है, यहां देखो क्या बोल रहा है। देखो बोल रहा है द कर्व, अभी कर्व दिखाऊंगा आपको, shows an increase from three D to the four D series. बिल्कुल थ्री डी से फोर डी जाते हो तो साइज बढ़ती है, साइज बढ़ती है, है ना। लेकिन but, but the radii of five D series are virtually same as those corresponding members of the second series. Second series मतलब फोर डी सीरीज, मतलब बोल रहा है फोर डी और फाइव डी के ऑलमोस्ट आपके सेम है। आपको दिखाऊं कर्व दिखाऊं, यहां देखो, यहां देखो, ये जो ग्रीन लाइन है ना, ये ग्रीन लाइन ये कौन सी है? ये आपकी थ्री डी है, ये सबसे छोटी है, देखो सबसे नीचे है, ये सबसे नीचे है। ये वाली जो लाइन है ब्लू वाली, ब्लू डॉटेड, ये फोर डी है, और ये जो रेड डॉटेड है ये आपकी कौन सी है? फाइव डी। तो क्या देख पा रहे हो, फोर डी और फाइव डी एकदम सटे सटे हैं, मतलब एकदम पास पास में है।
तो इनकी साइजेस क्या है, ऑलमोस्ट सेम है। इसकी साइजेस क्या है, ऑलमोस्ट सेम है। और थ्री डी सबसे छोटा है, थ्री डी सबसे छोटा है। अब ये हो क्यों रहा है, हो क्यों रहा है? ये इसलिए हो रहा है, सुनना यहाँ पे रीजन दे रहा है अब यहाँ पे, और लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन भी सम-, समझा रहा है कि this phenomena, this phenomena is associated with the intervention of four F orbitals. मतलब सुनो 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 सुनो, जब आप फोर डी से फाइव डी जाते हो तो भैया बीच में आपको कहीं पे फोर एफ में भी इलेक्ट्रॉन्स फिल करने पड़ते हैं। और फोर एफ का क्या रहता है, वेरी पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट। देखो सबसे पुअर है स्क्रीनिंग इफेक्ट, तो स्क्रीन, स्क्रीनिंग इफेक्ट अगर कम होता है तो जेड इफेक्टिव मतलब एटॉमिक चार्ज मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है तो साइज आपकी नहीं बढ़ पाती है, साइज आपकी नहीं बढ़ पाती। देखो यही बोल रहा है, the filling of four S before five D orbital result in regular decrease in atomic size. Decrease क्यों हो रहा है एटॉमिक साइज? क्योंकि एफ का पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट है। यहां पे लिख लो चाहो तो, F has poor screening effect. अरे देखो यार सुनो मेरी बात सुनो, है ना, पढ़ाने के दो तरीके हो सकते हैं और इसी चीज को लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन बोला है। देखो पढ़ाने के क्या होता है ना, है ना, हाँ बिल्कुल है ना, बिल्कुल विनय बोल रहा है कि कोई पहले ही एनसीईआरटी पढ़े तो वो पढ़ के बेहोश हो जाए। बिल्कुल डी और F block की तो ऐसी उन्होंने एनसीईआरटी लिखी है कि भैया बच्चा सच में बेहोश हो जाए, है ना, सच में बेहोश हो जाए। देखो पढ़ाने के ना दो तरीके होते हैं, मैं अगर आपको बताऊं तो पढ़ाने के यार मेजरली दो तरीके होते हैं। एक तो यार मैं क्या करूं, आप लोगों को मार्क मार्क कराते जाऊं कि हाँ यार देखो ये इंपॉर्टेंट है, ये रट लेना, ये इंपॉर्टेंट है, ये रट लेना, ये ये ये, ये अलग अलग कलर यूज़ करते जाऊं, आप लोगों को भी मजा आते जाए और पढ़ाते जाऊं, है ना। लेकिन उसमें सेटिस्फैक्शन नहीं है। पढ़ा रहे हैं तो इसलिए पढ़ा रहे हैं कि यार खुद को भी थोड़ा सेटिस्फैक्शन फील हो, है ना। तो इसीलिए ही आपको इतना सारा लिखवा रहा हूं और इतना डीप में एक एक चीज को जाके समझा रहा हूं कि यार आपको ये नहीं लगे कि यार केमिस्ट्री बहुत टफ है, है ना, ये नहीं लगे कि यार केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा टफ है। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, उसको समझ समझ के चलोगे तो भैया आपसे चीज़ें होने लगेंगी, आपसे क्वेश्चन बनने लगेंगे और आपको मज़ा भी आने लगेगा, है ना। इसलिए ही आराम आराम से पढ़ रहे हैं, तो कोई जल्दीबाजी मत करना आप लोग, जल्दीबाजी नहीं करना। जल्दीबाजी करोगे ना तो फिर भैया गड़बड़े हो जाएंगी, फिर क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। NEET 2021 में क्वेश्चन आया है, NEET 2021 में क्वेश्चन आया है। कहाँ से क्वेश्चन है पता है? ये रहा आपका NEET 2021 का क्वेश्चन।
ये रहा आपका NEET 2021 का क्वेश्चन, देख रहे हो एनसीईआरटी से कहाँ से खोज के निकाला है इन्होंने। ये रहा NEET 2021 का क्वेश्चन। क्या पूछा था? पूछा था कि यार जो जर्कोनियम है और ये जो एच एफ है, इनकी ऑलमोस्ट सेम साइज होती है, इनकी ऑलमोस्ट सेम साइज होती है। देखो क्या बोल रहा है, देखो क्या बोल रहा है, एग्जिबिट, एग्जिबिट सिमिलर रेडिया है। देखो सेम है ना, 160 और 159। क्यों? क्योंकि ये कौन से कौन से सीरीज के हैं, देखो ये आपके सेकंड और थर्ड सीरीज के हैं, मतलब, मतलब आपका फोर डी और फाइव डी सीरीज के हैं। तो किसकी वजह से सेम है, क्या रीजन पूछा गया साहब थे, चार ऑप्शन थे और उसका रीजन पूछा गया तो, तो रीजन क्या था, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। क्या रीजन था? Lanthanoid contraction. NEET 2021 का सवाल, NEET 2021 का सवाल, ठीक है, आया है समझ में, है ना। तो भैया इस तरीके से लाइनें खोजनी है कि भैया डायरेक्ट यहीं से ही सवाल है, आएगा तो यहीं से ही, बाहर नहीं जाएँगी चीजें। एकदम ऐसे टारगेट करना है कि ये लो, हमने तो सब पढ़ रखा है, हमने सब पढ़ रखा है, ठीक है, चलो ठीक है, चलिए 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 अब आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। देखो यही सारी चीजें बात कर रहा है, ठीक है। आपका जो लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन है उसके देखो रीजंस बता रहा है। रीजन क्या बता रहा है? Imperfect shielding of one electron by another, ठीक है, मतलब the shielding of one four F electron by another is less than, है ना। फोर एफ की शील्डिंग क्या रहती है, कमजोर रहती है फोर डी से या फिर डी से, एफ की शील्डिंग कमजोर रहती है डी से, ठीक है, ये सब चीजें ठीक है। अब देखो, अब यहां पे क्या करो, ट्रेंड लिख लो। सुनो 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 सुनो, एटॉमिक साइज का यहां पे ट्रेंड लिख लेते हैं। ट्रेंड लिखो, देखो यहां पे मैं आपको पहले टेबल से आपको थोड़ा सा दिखाना चाहता हूं, टेबल से यहां पे देखो, टेबल जरा देखना, यहां देखिए, यहां देखो भैया, है ना, हाँ यहां देखो टेबल देखो, कहाँ गई टेबल हमारी, ये रही टेबल। देखो मेटालिक या फिर आयनिक रेडिया, ये रे, ये रे, है ना। तो देखो ये 164, 147, 135, 129, फिर देखो बढ़ गया, फिर कम हो गया, कम मतलब बराबर बराबर, फिर बढ़ गया, फिर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो सबसे पहला ये सवाल तो क्या हमें ये वैल्यूज याद रखनी है, तो नहीं, है ना, ये वैल्यू याद नहीं रखनी है, लेकिन आपको ये ट्रेंड याद रखना है। ये ट्रेंड आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो मैं यहां पे ट्रेंड लिख रहा हूं आप लोगों के लिए। देखो स्कैंडियम सबसे बड़ा, स्कैंडियम सबसे बढ़िया, देन टाइटेनियम, फिर zinc, manganese, vanadium, chromium, copper, iron, है ना, आयरन और कोबाल्ट और निकल आपके सेम है, कोबाल्ट और निकल आपके सेम है। ये रहा आपका एटॉमिक साइज का रेडिया है, ओ सॉरी ऑर्डर लिख लो एक बार एनसीईआरटी में, लिख लो एक बार एनसीईआरटी में ये चीज, एनसीईआरटी में लिख लीजिए, एनसीईआरटी में लिख लो ये चीज, ठीक है। तो यहां से पता है आपसे डायरेक्ट सवाल कैसे पूछा जा सकता है, आपको ये पूरा ट्रेंड नहीं पूछेगा, आपको बीच में से कहीं पे उठा लेगा। सपोज करो आपको तीन एलिमेंट्स उठा लिए, कोई से भी तीन एलिमेंट उठा लिए, फिर आपको पूछ लिया सवाल, तो आपको पूरा ट्रेंड नहीं पूछेगा, आपको पूरा ट्रेंड नहीं पूछेगा, लेकिन आपको बीच में कहीं से ये ट्रेंड पूछ सकता है। तो मैंने आपको ट्रेंड लिख के दे दिया है। ट्रेंड तो यार थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कैसे याद रखोगे, शॉर्ट Notes में भी मैं मेंशन कर दूंगा ऐसे, आ, रट, मतलब जपना स्टार्ट करो, रोज सुबह उठो तो दो एलिमेंट पढ़ लो, रोज सुबह उठो दो एलिमेंट पढ़ लो, है ना। तो ऐसे दो तीन दिन में तो ये आपको ट्रेंड याद हो ही जाएगा। हाँ, कुछ कुछ चीज़ें तो यार क्या करें, ठीक है, कुछ कुछ चीज़ें रटनी पड़ती है, ठीक है। चलिए, कुछ कुछ चीज़ें रटनी पड़ती है, कोई दिक्कत नहीं है ना यार, बिल्कुल ही है ना, देखो ऐसे नहीं होगा है ना, कुछ कुछ चीज़ें रटनी पड़ेंगी, ठीक है। <clears throat> चलो चलो अब आ जाओ, अब आ जाओ आयनाइजेशन एनर्जी पे, अब आ जाओ आयनाइजेशन एनर्जी पे। भैया जबरदस्त, यहाँ पे भी जबरदस्त एक्सेप्शन है, है ना। आयनाइजेशन एनर्जी में भी जबरदस्त एक्सेप्शन आने वाले हैं, जबरदस्त एक्सेप्शन आने वाले हैं, ठीक है। आपसे कोई भी, आ, पूरा ट्रेंड नहीं पूछेगा, आयनाइजेशन एनर्जी का भी आपसे कोई भी पूरा ट्रेंड नहीं पूछेगा। और ये जो इसने अब जो ये पैराग्राफ लिखे हैं ना एनसीईआरटी में, मैं बता दूं नेक्स्ट लेवल है ना, नेक्स्ट लेवल, ठीक है। मतलब उस इतनी ज़्यादा चीज़ें डिफिकल्ट कर रखी हैं उसने इन पैराग्राफों में कि क्या बताएं। सही में बच्चा अगर पढ़े ना ऐसे तो गश खा के बेहोश हो जाए कि भैया वो, मेरे को तो लग रहा है वो कॉमर्स में चले जाए, है ना। अगर उसको मान लो किसी कोई पेरेंट है, कोई पेरेंट चाहता है कि वो साइंस नहीं ले, बच्चा साइंस नहीं ले, तो जैसे, अम, वो शोले मूवी थी ना, तो बच्चे को सुलाने के लिए क्या बोलते थे कि सो जा बेटा गब्बर आ जाएगा, है ना। तो अगर किसी को साइंस नहीं दिलवानी है किसी पेरेंट को, तो उसको ये पैराग्राफ पढ़वाना चाहिए, है ना। वो पैराग्राफ पढ़ते पढ़ते उसको ऐसे उसके चक्कर आएंगे, ऐसे घूमेगा वो कि भाई साहब ये क्या है, ये क्या है भाई साहब, हैं। <laughs> और है ना, और भैया वो मेरे को तो लग रहा है कॉमर्स में भी नहीं, वो सीधा आर्ट्स में चले जाएगा, है ना। पापा बचाओ, ये क्या पढ़ा रहे हो, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ऐसे ऐसे कर करके कर करके धड़ाम, ठीक है। हाँ तो ये है ना, ऐसा है। तो तुमको, तुमको लाइफ का ज्ञान भी दे रहे हैं हम डी और F block पढ़ाते पढ़ाते, क्या कि जब तुम्हारे बच्चे होंगे और तुम चाहते हो कि यार वो साइंस नहीं ले, है ना, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें क्या करना है, डी एंड एफ का एनसीईआरटी उसको बोलनी है कि एक बार रीड कर, इसमें से कुछ भी समझ में आ गया तो तू साइंस ले सकता है, है ना। तो वो अपने आप आके बोलेगा, एक दो दिन लेगा पढ़ने में, है ना, समय लगेगा उसे एक दो दिन पढ़ने में, लेकिन वो अपने आप आके बोलेगा कि पापा या मम्मी नहीं, है ना, कहाँ जाना है हमें, कॉमर्स में जाना है, है ना, ठीक है। तो ये आपके फ्यूचर प्लानिंग, ये आपकी फ्यूचर प्लानिंग भी दे रहे हैं, ठीक है। चलो चलो यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। आयनाइजेशन एनर्जी, आयनाइजेशन एनर्जी, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है कि देयर इज एन इंक्रीज, देखो झूठ कैसे बोल रहा है, सुनना। There is an increase in ionization enthalpy along each series left to right. देखो कितने प्यार से झूठ बोलता है, सुनना यहाँ पे, देखो क्या बोल रहा है। लेफ्ट टू राइट जाओगे तो आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज करेगी, बिल्कुल करेगी। हाउएवर, भाई ने हाउएवर डाल दिया ना तो थोड़ा सा डर जाया करो। हाउएवर स्मॉल वेरिएशन में अकर, इन जनरल तो लेफ्ट टू राइट जाओगे तो इंक्रीज करेगा, हाउएवर है ना, ये, ये शब्द है ना, ये शब्द जान लेगा तुम्हारी। हाउएवर स्मॉल वेरिएशंस में अकर। अब इसके मैं आपको स्मॉल वेरिएशन दिखाता हूं जिसने बोले हैं। अब यहां पे ये रहा आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर, है ना। आयनाइजेशन एनर्जी का भी मैं आपको ऑर्डर लिख के बता रहा हूं। ये ऑर्डर हम लिख कैसे रहे हैं, ये ऑर्डर हम इस टेबल को ऑब्जर्व करके लिख रहे हैं। देखो ये जो टेबल थी ना, यहाँ पे आपको आयनाइजेशन एनर्जी दे रखी है, ये रही, ठीक है। तो इसको ऑब्जर्व करके लिख रहे हैं। अब देखो इसका, इसका जो स्मॉल वेरिएशन इस भाई ने बोले हैं, क्या वेरिएशन है, देखो स्कैंडियम की सबसे कम, फिर वेनेडियम, फिर क्रोमियम, फिर टाइटेनियम, फिर मैंगनीज, निकल भैया है, ठीक है, कॉपर है, कोबाल्ट है, आयरन है और फिर जिंक है, ठीक है। ये है इसका स्मॉल वेरिएशन, ठीक है, ये है इसका स्मॉल वेरिएशन, ठीक है, ठीक है, ये रहा इसका स्मॉल वेरिएशन। लिख लो यार एनसीईआरटी में एक बार, एनसीईआरटी में लिख लो, है ना, ठीक है, लिख लीजिए, लिख लीजिए, लिख लो भैया एनसीईआरटी में, है ना। हम्म, ठीक है, चलो चलो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं ना, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इधर ये सारी इसकी रीजनिंग दे रहा है, इधर ये सारी इसकी रीजनिंग दे रहा है, ठीक है। देखो अब रीजनिंग क्या दे रखा है, देखो क्या बोल रहा है, the irregular trend in the first ionization enthalpy of three D series though of little chemical significance, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब ये हो क्यों रहा है, ये हो रहा है, आप सुनते जाना है ना, अब हमको बस एनसीईआरटी में मार्क करते जाना है और थोड़ा बहुत हमको सुनते जाना है, सुनते जाना है हमको थोड़ा बहुत, ठीक है।
देखो क्या बोल रहा है, जो आपका इर्रेगुलर ट्रेंड है वो क्यों है? वो इसलिए है जब आप रिमूव करते हो एक इलेक्ट्रॉन को तो ऑल्टर हो जाती है एनर्जी फोर एस और थ्री डी ऑर्बिटल्स की। मतलब जब भी आप एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करने जाओगे तो जो फोर एस और थ्री डी हैं उनके एनर्जीज उल्टी मुल्टी हो जाएँगी, ऑल्टर हो जाएँगी। क्यों? क्योंकि ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एनर्जी गैप क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि energy gap is very less. Energy gap क्या है? बहुत कम है। एनर्जी गैप बहुत कम है। तो एनर्जी गैप कम होने के कारण जैसे एक इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो एनर्जीज, एनर्जीज आपकी ऑल्टर कर जाती हैं, ऑल्टर कर जाती है एनर्जीज, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या आ रहा है? आपका एक्सेप्शनल बिहेवियर आ रहा है। और देखो क्या बोल रहा है, एक रीऑर्गेनाइजेशन एनर्जी आयनाइजेशन एनर्जी के साथ में आती है और आपकी एक्सचेंज एनर्जी भी लगती है as the number of electrons increases. मतलब तीन एनर्जीज लग रही हैं साथ साथ काम में, तीन एनर्जी सब साथ साथ में काम कर रही है। कौन कौन सी? यहां पे देखो, अंडरलाइन करो। एक है आपकी रीऑर्गेनाइजेशन एनर्जी, है ना, एक है आपकी आयनाइजेशन एनर्जी और एक है एक्सचेंज एनर्जी। इन तीनों के मिले जुली करके आपका ऐसा सा कुछ ट्रेंड आ रहा है, ऐसा सा कुछ ट्रेंड आ रहा है, ठीक है, ठीक है, ये चीज ठीक है, है ना। अब देखो, अब क्या बोल रहा है कि जो आपकी देखो हाउएवर, है ना, जबरदस्त वर्ड है ये, है ना, जबरदस्त वर्ड है। कौन है, कौन है? हाउएवर, ठीक है। हाँ युवराज, अरे युवराज, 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 युवराज शेर करते हैं ना, करेंगे करेंगे करेंगे, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बाद में आएगी, हाइड्रोकार्बन्स अभी नहीं पढ़ेंगे, स्पैम ना करो, ठीक है, थोड़ा सा पढ़ने दीजिए, है ना, अभी रुक जाओ थोड़ा सा, थांबा थांबा, ठीक है। However value of chromium is lower. Chromium की क्या बोल रहा है यहां पे देखो, क्रोमियम इनिशियली है ना, क्रोमियम पहले ही है, तो इसकी क्या है बोल रहा है, लोअर है आपकी आयनाइजेशन एनर्जी। क्यों? Because of the absence of any change in the D configuration. मतलब इलेक्ट्रॉन कहां से निकलता है, फोर एस वन से, तो डी कुछ भी चेंज नहीं होता है, तो उसकी एनर्जी क्या है, लोअर है। और जो जिंक है उसकी क्या है आपकी एनर्जी, उसकी क्या है आपकी एनर्जी हायर है, because it represents ionization from the four S level. Zinc की हाई रहती है, क्रोमियम की कम रहती है। राफिकुल पूछ रही हैं कि एनर्जी गैप क्या है, है ना, एनर्जी गैप लेस क्यों है? क्योंकि जैसे जैसे हम न्यूक्लियस से दूर जाते जाते हैं एनर्जी गैप क्या होते जाता है, कम होते जाता है। ये हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ते हैं, ये हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ते हैं कि जैसे जैसे हम न्यूक्लियस से दूर जाते जाते हैं एनर्जी गैप क्या होते जाता है, कम होते जाता है, कम होते जाता है। तो उसके चक्कर में देखो, तभी सुनो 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 सुनो, जैसे यार एटॉमिक स्ट्रक्चर जब हम पढ़ते हैं तो Z equals to तीस तक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते हैं, हाँ या ना? थोड़ा सा चैट सेक्शन में एक्टिव हो जाओ, थोड़ा सा चैट सेक्शन में एक्टिव हो जाओ।
हेलो हेनरी जी। हम लोग जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, हम लोग जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो Z equals to तीस तक पढ़ते हैं, है ना। हम लोग थर्टी तक, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते हैं। कितने एक्सेप्शन आते हैं, अ, Z equals to तीस तक? कितने एक्सेप्शन आते हैं Z equals to तीस तक? कितने एक्सेप्शन आते हैं? कितने एक्सेप्शन आते हैं? दो ही एक्सेप्शन आते हैं, क्रोमियम में आता है और आपका कॉपर में आता है, है ना। बाकी सब तो नॉर्मल आपका ऑफबाउ, हुंड्स रूल और पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सब फॉलो करते हैं। दो ही, दो ही आपके एक्सेप्शन आते हैं, एक आता है क्रोमियम आता है, एक आता है, आ, कॉपर आता है, है ना। दो ही एक्सेप्शन आते हैं आपके Z equals to तीस तक। लेकिन उसके बाद, उसके बाद तीस के बाद आपके एक्सेप्शन की लाइन लग जाती है, है ना, क्योंकि डी और F block में दबा के एक्सेप्शन है, खूब एक्सेप्शन बिहेवियर है, अलग बिहेवियर है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते जा रहे हो, जैसे जैसे आपका एटॉमिक नंबर बढ़ता जा रहा है, आपके और इलेक्ट्रॉन्स आए जा रहे हैं, तो जैसे जैसे आप दूर जाते जाते हो, जो एनर्जी गैप है, जो दो शेल्स के बीच में एनर्जी गैप है, वो बहुत कम होता जाता है। तो जब गैप कम होता जाता है तो इलेक्ट्रॉन इधर उधर कूद सकता है। जब इलेक्ट्रॉन इधर उधर जंप कर सकता है आपके शेल्स के अंदर, सब शेल्स के ऊपर, तो इस चक्कर में आपका बहुत ज्यादा एक्सेप्शनल बिहेवियर आ जाता है। आपका जब कम है एटॉमिक नंबर तो गैप बहुत बड़ा है, तो इलेक्ट्रॉन इजीली आपका इधर उधर कूद नहीं सकता। लेकिन जैसे जैसे दूर जाते जाओगे गैप कम होता जाता है, तो इलेक्ट्रॉन इधर उधर कूद सकता है। तो इसलिए एक्सेप्शंस की भरमार आ जाती है, एक्सेप्शंस की भरमार आ जाती है। ठीक है, ये चीज ठीक है, है ना, ये चीज ठीक है। अब देखो ज्यादा कुछ यार इसमें लोड लेने वाली बात नहीं है। जो आपको ये आयनाइजेशन एनर्जी का ट्रेंड है, इसके थोड़े आप जाप लगाओ, इसके थोड़े जाप लगाओ, है ना। तो ये चीज भी आपको, ये दो चीज तो आपको ध्यान रखनी ही रखनी है, ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, अब आ जाओ ऑक्सीडेशन स्टेट में। अब देखो ऑक्सीडेशन स्टेट में क्या इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऑक्सीडेशन जो आपको पढ़ाया जा रहा है उस पर प्लीज फोकस करिए, है ना, बहुत ज्यादा इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। अब देखो यहाँ पे इस चीज को ऑब्जर्व करो जरा, इस टेबल को ऑब्जर्व करो। आपके जो डी ब्लॉक एलिमेंट है वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं। वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का क्या मतलब है? एक से अधिक ऑक्सीडेशन स्टेट, एक से अधिक ऑक्सीडेशन स्टेट वो दिखाएँगे। जैसे देखो मैंगनीज आपकी plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven सारी दिखा रहा है, है ना। तो आपके वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं। टेबल को घूरो, टेबल आपके सामने है, ये मुझे बताओ कौन कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दिखाते हैं। टेबल आपके सामने है, टेबल आपके सामने है, कौन कौन से ऐसे एलिमेंट है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दिखाते हैं।
कौन कौन है? जैसे देखो ये आपका स्कैंडियम सिर्फ और सिर्फ प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाता है, जिंक सिर्फ और सिर्फ प्लस टू दिखाता है। तो एक पॉइंट आपका क्या बन गया, एक पॉइंट क्या बन गया, जो जिंक एंड सॉरी स्कैंडियम और जिंक ये क्या है, they does not show, does not show variable oxidation state. ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दिखाते हैं, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दिखाते हैं। अब यार देखो सुनो, हम लोगों ने पी ब्लॉक भी पढ़ा है, है ना, हम लोगों ने पी ब्लॉक भी पढ़ा है। तो पी ब्लॉक में हम जो ऑक्सीडेशन स्टेट देखते थे, जैसे सुनो, जैसे सुनो, जैसे अगर मैं आपको रिवाइज भी कराऊं, जैसे ग्रुप थर्टीन की बात करूं, पी ब्लॉक का है, बिल्कुल है। इसकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या थी, N S two N P one. तो इसमें जब हम ऑक्सीडेशन स्टेट पढ़ते थे तो हम बोलते थे कि यार इसकी दो ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकती हैं, तो प्लस वन हो सकती है या फिर प्लस थ्री हो सकती है। तो इन दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट में डिफरेंस कितने का है, दो का, प्लस वन और प्लस थ्री में डिफरेंस कितने का है, दो का है। तो देखो यहां पे यही चीज समझा रखी है इसने, यहां पे यही चीज समझा रखी है। देखो यहां पे एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, कहां गई, रुको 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 रुको। इसने देखो यही चीज यहां पे समझा रखी है कि जो आपके पी ब्लॉक है उसमें आपके दो ऑक्सीडेशन स्टेट का डिफरेंस रहता है। लेकिन डी में आप देखो, देखो इस सीरीज में इस टेबल को देखो, plus two plus three plus four plus two plus three plus four plus five plus two plus three plus four plus five plus six, ऐसे ही प्लस सेवन तक एक एक का गैप है। इसमें क्या है, एक एक का गैप है। इसमें क्या है, एक एक का गैप है, ठीक है। डी में, पी में आपके दो दो का गैप होता है, पी में आपका दो दो का गैप होता है। देखो यहां चीज बता रखी है, देखो ये चीज बता रखी है कि their oxidation state differ from each other by unity, एक यूनिट से करती है। लेकिन जो आपके नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट है, नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट कौन हो गए, पी ब्लॉक की बात कर रहा है ये, उसमें जो आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट है they differ by a unit of two, वहां पे दो यूनिट से डिफर करती है, वहां पे दो यूनिट से डिफर होती है। ये चीज ठीक है, ये चीज ठीक है, है ना, ये चीज क्लियर होनी चाहिए, ये चीज क्लियर होनी चाहिए, ठीक है भैया, है ना। अब देखो जैसे, जैसे देखो क्या बोल रहा है, the element with the greatest number of oxidation state occur in the middle of the series. मतलब आपका जो, जैसे देखो मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस सेवन तक जा रहा है, तो वो बीच में मिल रहे हैं हमको। ऐसा क्यों मिल रहे हैं, ऐसा क्यों मिल रहे हैं, ये बताइए पहले मुझे बताइए।
बताइए बताइए बताइए, सारी चीज करवा रहे हैं। गजेंद्र जी, गजेंद्र जी अपनी एक्सपर्ट राय देने आए हैं यहाँ पे, है ना। बच्चा सारी चीज करवा रहे हैं ना। आप लाइव क्लासेस में अटेंड करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस हाई क्वालिटी के लेक्चर्स डिलीवर हो रहे हैं ना। तो सारी चीज करवाई जा रही है, ठीक है। ध्यान से सुनो पहले, ठीक है, कमेंट बाद में, ध्यान से सुनना पहले, ठीक है। यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, एलिमेंट आपके जो greatest number of oxidation state दिखा रहे हैं वो बीच में रहेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि इनके पास maximum number of unpaired electron रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे max number of unpaired electron होता है, क्योंकि यहाँ पे maximum number of unpaired electron होता है, ठीक है। Maximum number of unpaired electron रहते हैं, इसलिए ही आपका, इसलिए ही आपका आ, बीच में सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट दिखती है। जैसे देखो क्या बोल रहा है, जैसे आपका मैंगनीज है, है ना, वो plus two to plus seven तक दिखा रहा है, plus two to plus seven तक दिखा रहा है। अब देखो यहाँ पे देखो क्या क्या बोल रहा है, जैसे देखो, जैसे देखो और क्या बोल रहा है, जो आपका जिंक है वो सिर्फ और सिर्फ प्लस टू दिखाता है, जिंक सिर्फ और सिर्फ प्लस टू दिखाता है, ठीक है। तो यही सारी बातें कर रहा है, बाकी बहुत ज्यादा और ज्यादा लोड लेने की बात यहाँ पे नहीं है, ठीक है, और ज्यादा लोड लेने की बात नहीं है। अच्छा, एक बच्चे का डाउट ये आया था, एक बच्चे का डाउट आया था कि जो आपका आयरन है वो प्लस फाइव क्यों नहीं दिखा रहा है। ये देखो सारी चीजें स्टेबिलिटी के ऊपर है। वो प्लस फाइव इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि वो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में अनस्टेबल रहेगा, इसलिए वो प्लस फाइव नहीं दिखा रहा है। अच्छा, आपका एक ये सवाल हो सकता है कि भैया इसमें इन सब ऑक्सीडेशन स्टेट में से स्टेबल कौन सी है, स्टेबल कौन सी है, तो मैं अंडरलाइन कर देता हूं आपको, ठीक है। स्टेबल वाली मैं गोले मार देता हूं। ये जैसे देखो जो बोल्ड हो रखी है ना, ये देखो इसकी प्लस फोर, इसकी प्लस फाइव, इसकी प्लस थ्री और प्लस सिक्स, ये जो बोल्ड हो रखी है ये इनकी सबसे ज्यादा स्टेबल है, ये इनकी सबसे ज्यादा स्टेबल है। मार्क कर लो, मार्क कर लो, जो बोल्ड हो रखी है वो इनकी सबसे ज्यादा स्टेबल है, वो इनकी सबसे ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। चलो आ जाओ, यहां देखो, यहां देखिए, ठीक है, यहां देखो। अब ये चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है। देखो अब यहां पे क्या बोल रहा है, देखो अब यहां पे क्या बोल रहा है। हमने यार इनर्ट पेयर इफेक्ट पढ़ा था, हमने यार एक चीज ये पढ़ी थी, सुनना यहाँ पे। अब देखो पी ब्लॉक से यहाँ पे रिलेट कर रहा है इस पैराग्राफ में कि जो आपका पी ब्लॉक था, सुनो यहाँ पे मैं आपको रिवाइज भी करवा देता हूँ। पी ब्लॉक में हम क्या बोलते थे कि स्टेबिलिटी, ये स्टेटमेंट हम लिखते थे पी ब्लॉक में, stability of lower oxidation state increases down the group.
क्या है? Stability of lower oxidation state. जैसे आपकी प्लस थ्री वाला भी है और प्लस, आ, वन वाला भी है, तो जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है, उसकी stability down the group increase करती है। ये बोलते थे या नहीं बोलते थे? पहले हाँ या ना बताओ। पी ब्लॉक जिसने यार मेरे साथ पढ़ा होगा उसने ये स्टेटमेंट तो बहुत बार सुनी होगी मेरे मुँह से, बहुत बार सुनी होगी, है ना। हाँ बिल्कुल सही है। इसका रीजन क्या होता है? इसका रीजन आप लोगों को बहुत बार समझाया है। इसका रीजन क्या होता है? इसका इनर्ट पेयर इफेक्ट। इसका रीजन क्या रहता है? Inert pair effect. रुको अभी यार बात कर रहे हैं आप लोगों से, है ना। ये तो देखो पूरा का पूरा, आ, पूरा का पूरा यार चैप्टर इस वीडियो में नहीं हो पाएगा, लेकिन अभी थोड़ा सा मैं आपको उससे बात करना चाहता हूँ, है ना। रुक जाओ, रुक जाओ, बात कर रहे हैं, एक बार थोड़ा सा मुझे कंप्लीट करने दो। तो देखो यहाँ पे यही बोल रहा है, यहाँ पे देखो यही बोल रहा है कि देखो, देखो ऑल्दो इन, सुनना मार्क करना है ना, although in P block the lower oxidation state are favoured by the heavier elements. मतलब डाउन द ग्रुप हम जा रहे हैं तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट फेवर होती है, है ना। वो चीज मैंने लिखवा भी दी। रीजन क्या है? इनर्ट पेयर इफेक्ट में। और देखो क्या बोल रहा है, the opposite, the opposite is true for D block elements. इसके उल्टा ट्रू है डी ब्लॉक एलिमेंट्स में। मतलब डी ब्लॉक के लिए मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं चाहूँ तो डी ब्लॉक के लिए भी आपको देखो लिख के बताऊँ, यहाँ पे आप डी ब्लॉक के लिए भी लिखो, छोटा हो जाने दो मेरे को। डी ब्लॉक के लिए भी आप यहाँ लिखो कि डी ब्लॉक में उल्टा है, इससे डी ब्लॉक में उल्टा है। लिखो यहाँ पे, जो डी ब्लॉक है ना उसमें आपका, उसमें आपका higher oxidation states are higher, इसमें लिखो, एक सेकंड रुको, ठीक है, इसमें लिखो, इसमें लिखो higher oxidation state are preferred by lighter elements, lighter elements, ठीक है। जैसे मैंगनीज है आपका, है ना, वो प्लस सेवन तक प्रेफर कर रहा है, प्लस सेवन तक प्रेफर कर रहा है। जैसे देखो यही सारी चीजें आप मार्क भी कर सकते हो, मार्क भी कर सकते हो। जैसे देखो मॉलिब्डेनम, ये सब are found to be more stable than this, ठीक है। ये रहा देखो तो chromium plus six in the form of dichromate, ये सारी चीजें बोल रहा है, ये सारी चीजें बोल रहा है, ठीक है, क्लियर है। लिख लो भैया एनसीईआरटी में, है ना, लिख लीजिए, हम्म, लिख लो, लिख लो, लिख लो, एनसीईआरटी में लिख लो, ठीक है, है ना, <clears throat> लिख लो। हेलो दुर्गा जी, चलिए ठीक है, चलिए चलो ठीक है, तो अच्छा अब है ना, ये सारी जो जो चीज़ें मार्क करी जा रही है वो वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, बाकी चीज़ें आप भले ही थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हैं बाकी, लेकिन ये, ये चीज़ें तो ध्यान रखनी है, ठीक है। अब ये वाला जो, ये वाला जो पैराग्राफ है, ये वाला जो पैराग्राफ है ये आपका कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड है, ठीक है। तो उसमें हम लोग कोऑर्डिनेशन कंपाउंड देखो, complex compound which has ligands capable of pi acceptor. Ligand वीगेंड का हम कब पढ़ते हैं, कोऑर्डिनेशन में पढ़ते हैं। जैसे देखो ये है, तो इसमें निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, जीरो है। आयरन है तो इसमें निकल की सॉरी आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, जीरो है। देखो यही बोल रहा है, the oxidation state of nickel and iron is zero, nickel and iron is zero, ठीक है। ये रहा, बताइए अब थोड़ा सा यार आपसे बात करी जाए, है ना, थोड़ी सी आपसे बात करी जाए। हाँ चैप्टर भैया कैसा लग रहा है, डी एन एफ टफ जा रहा है क्या? देखो यार मैं सोच के तो आज काफ़ी कुछ आया था, है ना, कि भैया आप लोग अच्छा खासा हम लोग काफ़ी कुछ कवर कर लेंगे ना, लेकिन अभी देखो हमारा क्या बचा हुआ है, ये ट्रेंड्स बचे हुए हैं, ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और ये, है ना, ये थोड़ा सा समय लेगा, है ना, ये ऑक्सीडेशन स्टेट थोड़ा सा टाइम लेगा, ये चीज़ में जो जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो मार्क करते हुए चलेंगे। केमिकल रिएक्टिविटी इतनी ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आपको ऑलमोस्ट आती है, फिर भी मैं सिखा दूंगा, है ना, मैं सिखा दूंगा, टेंशन नहीं। मैं सोचते, मैं सोच के आया था आज कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टी तक तो करा दूंगा, <laughs> है ना। फिर फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड आयंस, ठीक है, ये डी डी ट्रांजिशन और ये सब रहता है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स वॉम्प्लेक्स कैटालिटिक प्रॉपर्टी, ठीक है, अलॉय वलॉय अलॉयज हैं, ठीक है। फिर ये आपका के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven आ जाता है, ठीक है। आपका मेनली टाइम आज इसलिए लगा है क्योंकि आपको आज फील दे रहे थे ना डी और एफ की, ठीक है। और फिर आपका F block है, F block तो बहुत छोटा सा है, F block तो बहुत छोटा सा है, है ना, F block ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, मैं यार सोच के आया था ज़्यादा आज कवर हो जाएगा, लेकिन क्या करें, है ना, जब आराम आराम से ही पढ़ा पढ़ाना है, पढ़ाना इस तरीके से है कि यार आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ जाए और एकदम दिमाग में फिट हो जाए, है ना। तो इसी तरीके से पढ़ाना है, जल्दीबाजी यार मेरे को बिल्कुल नहीं करनी है और किसी बच्चे को जल्दीबाजी होनी भी नहीं चाहिए, ठीक है ना, ठीक है ना। हाँ तो फील लेते हुए चलेंगे तो आप लोगों को भी मज़ा आएगा, मेरे को भी मज़ा आएगा पढ़ाने में, है ना। अभी तक इजी था, कैसा था अभी तक चैप्टर? देखते हैं, दो नेक्स्ट लेक्चर में कोशिश करेंगे कवर करने की, है ना, नेक्स्ट लेक्चर में कोशिश करेंगे कि यार कंप्लीट हो जाए। ये पहले ये बताओ कैसा था लेक्चर? दुर्गा बिल्कुल यार कोशिश करते हैं ना, बनाते हैं। कैसा, कैसा चैप्टर लग रहा है, मज़ा आ रहा है? वेंकटेश को मज़ा आ रहा है?
अरे बता दो यारा कैसा लग रहा है, आप कराओ हम पढ़ें, महक जी बोल रहे हैं, है ना। क्रोमियम, हाँ क्रोमियम प्लस वन क्यों नहीं करता है? स्टेबिलिटी रीजन है, अगेन स्टेबिलिटी रीजन है। गुड, मीडियम, इजी, सही था, मॉडरेट है ना, हाँ ज़्यादा हैवी तो नहीं जा रहा ना, बाउंसर तो नहीं है, हाँ टप्पा खाया और धड़ाम हेलमेट पे लगी, बेहोश, है ना, हाँ ठीक ठीक है ना, great sir great, thank you Somnath <laughs> है ना, हाँ ठीक है। तो ठीक है, तो I hope यार, आ, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं लग रहा होगा, इसलिए यार मैंने अभी थोड़ा सा रोक लिया क्योंकि इतना ज़्यादा आपको हैवी डोजेज नहीं देने हैं वीडियो में। हैवी डोजेज दे दें तो पता चला अभी भी तुम घर पे जाओ, घर वालों को बोलो कि बस चलो कॉमर्स, कॉमर्स जिंदाबाद, आई, आई आर्ट्स करेंगे, सीए बनेंगे, है ना। तो ये सब नहीं करना है, आप लोगों को साइंस में ही बने रहना है, ठीक है, देश का विकास करना है, <laughs> ठीक है। हम्म, चलिए, फिजिकल की एनसीईआरटी समझ नहीं आती, फिजिकल करेंगे ना गजेंद्र, फिजिकल भी देखेंगे। पहले एक बार इनऑर्गेनिक के बाद यार मैं बहुत बार बोला हूँ, पहले मैं ऑर्गेनिक करवाऊंगा, है ना, और फिजिकल फिर बीच बीच में कुछ ना कुछ करेंगे, ठीक है, करेंगे करेंगे, टेंशन नहीं लेने का। ऑल राइट, चलिए। आ, देखो, आ, आप लोग अगेन यही क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछ रहे हो कि यार कौन, मतलब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे, तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए यार मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, मैं वापस बोल रहा हूँ, एक प्लेलिस्ट बन रही है मास्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये प्लेलिस्ट है, चैनल पे ही मिलेगी आपको, हमारे इसी चैनल पे मिलेगी। इसमें जैसा मैंने पढ़ा रखा है ना, कुछ, कुछ चैप्टर्स मैंने एनसीईआरटी से पढ़ा रखे हैं, कुछ चैप्टर्स के मैंने नॉर्मल वीडियोस डाल रखे हैं। तो जैसा मैंने पढ़ा रखा है, आंख बंद करके, एकदम टीचर पे विश्वास करके, अपने भैया पे विश्वास करके इस प्लेलिस्ट को फॉलो करते जाओ, दैट्स इट, ठीक है, इस चीज को फॉलो करते जाओ बस। निकुंज मेरे शेर, मुझे पता है आप बहुत बार ये सवाल पूछ चुके हो, है ना, लेकिन आए, आएगी, है ना, सीरीज आएगी, टेस्ट सीरीज आएगी, ठीक है, आएगी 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 आएगी, ठीक है। राफिकुल पूछ, राफिकुल पूछ रही हैं why difference between oxidation state of D block is one, क्योंकि यार energy gap, again the reason is energy gap only, energy gap is very less between three D and four S, तो वहां से एक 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 इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं, एक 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 इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं, ठीक है।
ऑलराइट, क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें? मैंने एक बुक वाला वीडियो बना रखा है जिसमें आप लोग बुक देख सकते हो कि कौन-कौन से बुक मैंने रिकमेंड करी है, चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप कर सकते हैं। ठीक है, इस प्लेलिस्ट को यार बिंदास फॉलो करो, ये मत सोचो कि यार फिर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हम कहाँ से करें, कहाँ से करें। इस प्लेलिस्ट को बिंदास फॉलो करिए, कोई लोड लेने वाली बात नहीं, एकदम फॉलो करो। और जो जैसा चैप्टर पढ़ा रखा है, क्योंकि देखो जैसे मैंने S block hydrogen purely NCERT से पढ़ा रखा है, तो उसमें एनसीईआरटी से ही प्योरली पढ़ो। केमिकल बॉन्डिंग मैंने और लेक्चर्स डाल रखे हैं, एनसीईआरटी के अलावा भी मैंने कुछ पढ़ा रखा है, तो आप वो ही लेक्चर्स पढ़ो जो मैंने इस प्लेलिस्ट में डाल रखे हैं, वो कर लीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से चलो, इस तरीके से चलो। ठीक है, ऑल राइट, चलो चलिए फिर यार सेशन को एंड करते हैं। अगर सेशन पसंद आ रहे हैं यार आपको तो लाइक करिएगा। कल हम लोग वापस साढ़े छह बजे मिलेंगे, कल हम लोग वापस साढ़े छह बजे मिलेंगे और डी एंड F block को कंटिन्यू करेंगे, डी एंड F block को कंटिन्यू करेंगे यहां से, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से कंटिन्यू करेंगे कल साढ़े छह बजे, साढ़े छह बजे। ठीक है, अगेन लाइव, लाइव बिल्कुल लाइव, लाइव मिलेंगे हम लोग। ठीक है, तो आप लोगों के कोई Doubts हों तो वो भी Doubts भी मेरे साथ बैठ के क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलो यार सेशन पसंद आ रहे हैं तो make sure you like it, subscribe कर दीजिएगा चैनल को, और वीडियो के यार एंड में है ना, अगर आप एंड तक यार वीडियो में बने रहते हैं तो ज़रूर अपनी प्रेजेंस दिखाया करिए कमेंट सेक्शन में, जैसा लगा आपको वीडियो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर ज़रूर बताया करिए। ऑलराइट, चलिए फिर कल मिलते हैं साढ़े छः बजे। Till then take care everyone, have a great great day. Comment करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को session. Bye bye everyone, bye bye.